हेलो बच्चों, चलिए आ गए हम आपके साथ फिर से एक बार एक नए वीडियो के साथ। और आज हम पढ़ने वाले हैं RNA यानी कि राइबोन्यूक्लिक एसिड के बारे में। तो बच्चों, राइबोन्यूक्लिक एसिड के बारे में आपने सुना होगा, RNA RNA बहुत सुना होगा। क्या होता है इसका रोल, आज तक आपको किसी ने कुछ ऐसा क्लियर आइडिया तो दिया नहीं होगा। तो चलिए आ जाइए हमारे चैनल के साथ जुड़िए, और अगर इस चैनल पे आप नए हैं तो सबसे पहले आप सब्सक्राइब कीजिए इस चैनल को, ताकि आने वाले अच्छे से अच्छे वीडियो आप तक पहुँच सके। और नोटिफिकेशन ऑन करना ना भूलें, ताकि टाइम टू टाइम आपको नोटिफिकेशन भी मिलता रहे जैसे जैसे मैं वीडियो अपलोड करूँगा वैसे। तो अगर आपको ये वीडियो पसंद आए तो आप लाइक भी जी कीजिएगा, शेयर भी कीजिएगा, और कौन सा पार्ट आपको अच्छा लगता है उस पार्ट पे आप कमेंट भी कीजिएगा। अगर कोई डाउट रह जाता है तो कमेंट में ज़रूर आप बताइए कि आपको क्या समझ में नहीं आया। तो बस यहाँ एक चीज़ और ध्यान में क्या रखना है आपको कि आपका जो RNA है वो होता है सिंगल स्ट्रैंडेड, लेकिन आपका जो डीएनए था वो क्या था, डबल स्ट्रैंडेड, यानी आप एक साथ दो टॉपिक पढ़ रहे हैं और आपका कंपेरेटिवली स्टडी हो रहा है। RNA सिंगल स्ट्रैंडेड होता है, लेकिन डीएनए आपका डबल स्ट्रैंडेड होता है। Then ये आपके सामने रहा एनिमेशन, जिसमें आप देख पा रहे होंगे कि आपका जो RNA खूबसूरत सा RNA है, कलरफुल दिखाया गया है यहाँ पे ब्यूटीफुल एनिमेशंस के साथ कि RNA क्या है, सिंगल स्ट्रैंडेड है। अब ये RNA बना किससे है, तो RNA जो है आपका ये किससे बना है, तो RNA बनता है आपका राइबोज शुगर से। RNA किससे बना है, राइबोज शुगर से, उसके साथ साथ फॉस्फेट है। तो आपने डीएनए में क्या पढ़ा था, DNA is made up of deoxyribose sugar, यानी और राइबोज शुगर का एक ऑक्सीजन गायब हो चुका था डीएनए में, और इसीलिए वो क्या बन गया था, डीऑक्सीराइबोज शुगर। फॉस्फेट था एज it is, और नाइट्रोजनस बेस भी था। लेकिन ध्यान दीजिए कि वहाँ पे आपके नाइट्रोजनस बेस में एडेनिन था, ग्वाइनिन था, साइटोसिन था और थाइमिन था। लेकिन आपके RNA में क्या है, एडेनिन है, ग्वाइनिन है, साइटोसिन है और यूरासिल है। याद रखना है कि यूरासिल जो है, ये यूरासिल आपके किस में प्रेजेंट है, तो आपके RNA में है। यूरासिल किसमें प्रेजेंट है, RNA में है। लेकिन डीएनए में इसके बदले क्या था, तो डीएनए में था इसके बदले क्या आप बताएँगे, डीएनए में था इसके बदले थाइमिन। यस, इसके बदले क्या था, थाइमिन था। तो ये एक और फोटोग्राफ्स आपके सामने है, देख सकते हैं आप कौन से चार नाइट्रोजनस बेसेस हैं। तो एडेनिन है, ग्वाइनिन है, यूरासिल है और साइटोसिन है। लेकिन आपको यहाँ थाइमिन दिख रहा है क्या, नहीं दिख रहा है। मैंने आपको एक चीज़ और बताना है कि आपका जो डीएनए है वो डबल स्टैंडर्ड हेलिकल स्ट्रक्चर है, तो आपका RNA single stranded helical structure है। ये आपको ध्यान रखना है। चलिए आगे बढ़ेंगे तो आगे देखेंगे RNA code for amino acid. RNA का काम क्या है? तो RNA का काम क्या होता है आपको मैं बताता हूँ। RNA जो है आपके डीएनए से बन के निकलेगा। डीएनए ये देखिए, ये न्यूक्लियस है, इसमें से डीएनए से RNA ऐसे बाहर निकलेगा और RNA के रिस्पॉन्स में इस पे राइबोसोम अटैच हो जाते हैं, जिससे प्रोटीन्स बनता है। तो ये काम अभी तो नहीं हमें पढ़ना है, हम आगे के टॉपिक में पढ़ने वाले हैं, लेकिन आपको यहीं से पता होना चाहिए ना कि RNA का काम क्या है। तो ये कोड, ये मैसेज लेके जाता है किस चीज़ के लिए, ये मैसेज लेके जाता है और क्या बनाता है, अमाइनो एसिड फॉर्म करने में हेल्प करता है। इसमें भी Types हैं। तो it acts as a messenger between DNA and ribosome, यानी डीएनए से राइबोसोम बनाएगा, लेकिन कैसे बनाएगा, तो उसके लिए मैसेज कौन लेके जाएगा, तो उसके लिए मैसेज लेके जाएगा RNA. तो प्रोटीन सिंथेसिस होना है, तो प्रोटीन कैसे बनता है, तो प्रोटीन बनता है एमआरएनए से। एमआरएनए से कैसे बनेगा, तो डीएनए का जो कोडिंग रीजन है वो एमआरएनए पे जाएगा। एमआरएनए को राइबोसोम रीड करके टीआरएनए के हेल्प से अमाइनो एसिड को बाइंड करके प्रोटीन सिंथेसिस करने का काम करेगा। तो बच्चों आगे हम types of RNA पढ़ेंगे। पहला टाइप जो है मैसेंजर RNA है, यानी ये मैसेज लेके जाता है, इसको शॉर्ट में एमआरएनए बोलते हैं। एमआरएनए जो है आपका एक सिंगल स्टैंडर्ड RNA है। एमआरएनए का मेन काम क्या होता है, प्रोटीन सिंथेसिस करना। एमआरएनए जो है आपका किस फॉर्म में है, तो एमआरएनए किससे बनता है, तो एमआरएनए डीएनए से बनता है। और ये कब बनता है, ट्रांसक्रिप्शन के टाइम में बनता है। यानी कि अगर सीधा सीधा बोला जाए तो ये आपका डबल स्टैंडर्ड डीएनए है, इससे बन रहा है क्या, single stranded RNA. The process is called transcription. The process is called transcription. Formation of mRNA from DNA, the process is called transcription. तो यहाँ पे आप देख सकते हो कि ये देखिए, ये आपका जो दिख रहा है ना, दो स्टैंड दिख रहा है। फिर से आएगा एनिमेशंस, एनिमेशंस को बहुत ध्यान से देखेंगे, डबल स्टैंडर्ड दिखेगा आपको, वहाँ से एक सिंगल स्टैंडर्ड रेड कलर का निकलते हुए दिख रहा है, that is the mRNA. ये आपको ग्रीन कलर का दिख रहा है, ग्रीन ब्लू कलर का, ये डबल स्टैंडर्ड डीएनए है, जिसके ऊपर से ये पर्पल रेड कलर का जो जा रहा है वो RNA पॉलीमरेज है। और यहाँ जो आपको थ्रेड लाइक रेड कलर का नीचे से निकलते हुए दिख रहा है, that is the mRNA. The process is called transcription. Then types of RNA में transfer RNA, that is the tRNA. Abbreviate कैसे करते हैं हम, टीआरएनए से।
इसका मेन काम क्या होता है और कैसा होता है, तो देखिए ये आपका क्या होता है, सिंगल स्टैंडर्ड होता है। ये भी आपका क्या होता है, सिंगल स्टैंडर्ड होता है। लेकिन ये क्या हो जाते हैं, इस तरह की फोल्डिंग बनाते हैं जिसके कारण से ये लगता कैसे है, डबल स्टैंडर्ड। ये क्लोवर लीफ है ना, क्लोवर लीफ लाइक स्ट्रक्चर और थ्री डी स्ट्रक्चर अगर इसका देखा जाए तो इसका स्ट्रक्चर कैसे होता है, एल शेप में होता है। ठीक है, तो this makes the double strand region and loops. Loops दिखा आपको, मैं फिर से आपके सामने ड्रॉ कर देता हूँ। ये कुछ इस तरह से, ये देखिए ये लूप हो गया, ये एंटी कोडॉन लूप होता है, ये एक डी लूप होता है और ये इस तरह से, ठीक है, ऐसा होता है। तो यहाँ पे ये वाला रीजन जो है ये लूप है और ये जो रीजन है ये क्या है, आर्म है। ठीक है, यहीं पे सी सी आर्म, यहीं पे, यहीं पे अमाइनो एसिड बाइंड होता है और यहाँ पे एंटी कोडॉन लूप रहता है जिसके हेल्प से ये कहाँ पे बाइंड होता है, तो ये बाइंड होता है एम आर एन ए के साथ। तो ये फोल्डिंग बनाया है, ये जो है फोल्डिंग बनाया है, ये एक्चुअल में डबल स्टैंडर्ड नहीं होता है। टी आर एन ए आपका एक स्मॉल RNA मॉलिक्यूल है। टी आर एन ए एक स्मॉल RNA मॉलिक्यूल है जिसका मेन रोल क्या है, प्रोटीन सिंथेसिस। याद में रखिए जितने भी टी टाइप के हम RNA पढ़ने वाले हैं सभी का मेन रोल जो है क्या है, protein synthesis. Specific tRNA जो है आपके स्पेसिफिक रीजन से ही क्या होते हैं, एमआरएनए पे बाइंड होते हैं। जैसे समझ लीजिए, जैसे ये मैंने बनाया एमआरएनए, ठीक है, तो यहाँ पे एक टीआरएनए जो है आके क्या हो गया, बाइंड हो गया। यहाँ पे एक और टीआरएनए आके बाइंड होगा, लेकिन सभी क्या होंगे, एक दूसरे से डिफरेंट। ये एक दूसरे से क्या रहेंगे, डिफरेंट रहेंगे, एक दूसरे से क्या रहेंगे, ये डिफरेंट रहेंगे। आपको अलग-अलग टाइप के जो है टीआरएनए मिलेंगे। That means उसके ऊपर जो एंटी कोडॉन्स रहेंगे वो क्या रहते हैं, डिफरेंट रहते हैं। ट्रांसफर्स RNA यानी कि टीआरएनए जो है इसको एडाप्टर मॉलिक्यूल्स बोला जाता है। क्यों बोला जाता है एडाप्टर मॉलिक्यूल्स? क्योंकि आपका जो एमआरएनए होता है उसको पढ़ के कौन अमाइनो एसिड लाएगा, तो टीआरएनए लाएगा। ट्रांसफर RNA जो है आपका ये क्या काम करता है, तो मैसेंजर बिटवीन, किसके बीच में, the messenger RNA molecules and growing chain of the amino acid, यानी अमाइनो एसिड से जो प्रोटीन बनेगा, ये देखिए ये आपको दिख रहा है क्लोवर लीफ, अभी मैंने आपको दिखाई ये एफ मेट देखिए, यू ए सी है, यू ए सी है तो यू किसके साथ बाइंड होता है, ए के साथ, ए किसके साथ बाइंड होगा, यू के साथ, सी किसके साथ बाइंड होगा, जी के साथ। और यहाँ पे आपका प्रोटीन सिंथेसिस होने वाला है। ये जो आपको पर्पल रेड पिंक कलर का जो दिख रहा है ऊपर से आते हुए, ये स्मॉलर सब यूनिट है राइबोसोम्स के। और ये टी आर एन ए आ रहा है येलो इस गोल्डन कलर का जो है, ये क्या है, टी आर एन ए है।
यहाँ पे एक और एनिमेशन, यहाँ पे देखिए किस तरह से प्रोटीन सिंथेसिस होता है, किस तरह से आपका टीआरएनए जो है ऊपर में जो है आर्म रीजन में अमाइनो एसिड लेके आता है और किस तरह से वो एमआरएनए से स्पेसिफिक रीजन से बाइंड होता है राइबोसोम के इनसाइड और किस तरह से प्रोटीन सिंथेसिस करता है। इससे भी प्यारा एनिमेशंस आने वाला है आगे के वीडियो में, जिसमें आप देखने वाले हो प्रोटीन सिंथेसिस। चलिए तो यहाँ पे देखिए ये टीआरएनए किस तरह से रन हो रहा है और यहाँ पे हम बात कर रहे हैं किसका, तो types of RNA में हम बात करेंगे ribosomal RNA, ribosomal ribonucleic acid that is the R R N A, R R N A. तो यहाँ पे आपको जो पिंक कलर का एक स्ट्रक्चर दिख रहा है वो है राइबोसोम। और राइबोसोम में किससे बना होता है, तो राइबोसोम बना होता है आर RNA से, यानी RNA प्लस प्रोटीन से, क्योंकि राइबोसोमल RNA है इसलिए उसको आर RNA बोला जाता है। तो R R N A is a type of non coding R N A, इसमें नॉन कोडिंग RNA होता है, ठीक है। और ये किसका कंपोनेंट है, राइबोसोम का कंपोनेंट है। ये बहुत ही इसेंशियल है क्योंकि यही तो प्रोटीन सिंथेसिस में हेल्प करेगा। अच्छा, इसमें एक एंजाइम होता है राइबोजाइम, जिसके कारण से प्रोटीन सिंथेसिस हो पाता है। ये आपको काम आएगा कब, जब आप प्रोटीन सिंथेसिस पढ़ोगे तब। राइबोसोमल RNA जो है आपका ये प्रीडोमिनेंट है, मतलब सबसे ज़्यादा है। जितने भी Types के RNA है उसमें सबसे ज़्यादा कौन है, राइबोसोमल RNA है। टोटल जितना भी RNA है उसका 80% RNA जो है वो आपके राइबोसोमल RNA है। राइबोसोम कैसे बनता है, तो राइबोसोम में 60% जो है आपका RNA रहता है और 40% जो है ये प्रोटीन रहता है। तो I hope आपको ये वीडियो समझ में आ गया होगा। आपको अगर ये वीडियो आपके लिए हेल्पफुल है तो आप इसे लाइक शेयर सब्सक्राइब ज़रूर करें। आपके फीडबैक ज़रूर दें कि आपको ये वीडियो कैसा लगा, तो इसीलिए कमेंट करना बिल्कुल भी ना मिले। जय हिंद, जय भारत।